स्वास्त विभाग के अपर मुके सच्चिवामित मोहन ने हाप उड़ जिला स्पताल का निरिक्षण किया जिसके बाद दिजिले के स्वास्त विभाग के अधिकारियों के साथ बैठा की और संभावित तीसरी लहर पर चर्चा की साथ ये पीकु वार्ड और ऑक्सिजन प्लांट का भी निरिक्षण किया है अपर मुके सच्चिवामित मोहन ने बताया कि कोविड-19 टीका के प्रती लोगों में काफी रुची है और लोग वैक्सिनेशन करा रहे हैं उन्होंने कहा कि वैक्सिन की डोज अवश्य लगवाएं कि अपर जनपद में जो स्वास के कारिक्रम हो रहे हैं उनकी मैंने समिक्षा की है और जो त्यारियां की गई है भविश्य के लिए जो वाड बनाए गए बच्चों के लिए पीकु वाड्स हैं और जो यहां पर ऑक्सिजन प्लांट लगाया गया उसका निर्शन किया और जो ऑक्सिजन का प्लांट है उसके लावा जो वैक्सिनेशन हो रहा है वैक्सिनेशन भी हम लोगों ने देखा कि बहुती व्यवस्तित तरीके से हो रहा है और लोगों में काफी रुची है इसके लिए वैक्सिनेशन के प्रती बहुत रुची है ल वैक्सीन की दूसरी दोज भी जरूर लगवाएं। पहली दोज के बाद जब आपकी तारीक आतीए दूसरी दोज की तो Αपना दूसरा जरूर दोज लगवाएं। जब आप दोणों डॉज लगवा लेते हैं तब आप फुल्ली वैक्सिनेटे टे और आपको पूरी सुरक्षा मिलती है तो यह अच्छा कारे हो रहा है यहां पर और यहां की टीम अधिकारियों की टीम डॉक्टर्स की टीम और जो बाकी के स्टाफ हैं उस सभी लोग अच्छा कारे कर रहे हैं